नमस्ते बच्चों, कक्षा सात, विषय विज्ञान और लेसन है तीसरा, रेशों से वस्त्र तक। इसका अपने एक पार्ट कर चुके हैं कि किस प्रकार भेड़ों से ऊन को उतार उनके बालों को उतारने के बाद उनके स्टेप बाय स्टेप कैसे उनसे ऊन प्राप्त होती है, ये चरण अपने कर चुके हैं। तो आगे का जो पार्ट है वो अपने शुरू करते हैं। आपका क्रियाकलाप दे रखा है तीन पॉइंट चार कि अपने सहपाठियों के साथ आप इस विषय पर चर्चा कर सकते हो कि क्या मनुष्यों के लिए भेड़ों को पालना और फिर ऊन प्राप्त करने के लिए बालों को उतारना उचित है या नहीं है। तो इसके बाद अपने जो बात करते हैं वो करते हैं रेशम के बारे। रेशम के रेशे भी क्या हैं? जांतव रेशे हैं। ये भी जंतु से प्राप्त होते हैं तो क्या है? जांतव रेशे हैं। रेशम के कीट रेशम के फाइबरों को बनाते हैं और रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों को पालना रेशम कीट पालन कहलाता है। रेशम प्राप्त करने के लिए उनके कीटों को पालना ही रेशम कीट पालन कहलाता है। इसे सेरीकल्चर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सेरीकल्चर भी कहते हैं। अपनी माताजी, चाची, दादी माँ के से विभिन्न प्रकार के रेशम या रेशमी साड़ियों के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि आपने सुना होगा ये कपड़ा तो रेशमी है। इस प्रकार आप उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो इससे पहले कि हम रेशम प्राप्त करने के बारे में प्रक्रम की चर्चा करें तो रेशम के जो कीट हैं इसके जीवन चक्र के बारे में अपने को जानना जरूरी है। तो रेशम कीट का जीवन चक्र, जो मादा रेशम कीट है वो क्या करती है? अंडे देती है जिनसे लार्वा निकलते हैं, जो कैटरपिलर, इल्ली या रेशम कीट कहलाते हैं। फिर ये आकार में वृद्धि करते हैं और जब कैटरपिलर अपने जीवन चक्र की अगली अवस्था में प्रवेश करने के लिए <coughs> तैयार होता है तो यह प्यूपा कोशित कहलाता है। पहले वो अंडे देती है, अंडे के बाद अंडे देती है, उनसे लार्वा निकलता है, उसे क्या कहते हैं? कैटरपिलर कहते हैं। फिर आकार में ये वृद्धि करते हैं और वृद्धि करने के बाद फिर जो तैयार होते हैं तो यह क्या कहलाते हैं? प्यूपा कहलाते हैं। और यह क्या करते हैं? अपने चारों तरफ एक जाल बुन लेते हैं और यह जाल उसे अपने स्थान में बने रहने में सहायता करता है। फिर यह अंग्रेजी संख्या आठ के रूप में अपने सिर को एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाता है और सिर की इस गति के समय कैटरपिलर पतले तार के रूप में प्रोटीन से बना एक पदार्थ है वो स्रावित कर देता है, जो कठोर होकर सूख कर रेशम का रेशा बन जाता है। तो देखो कि जो प्यूपा है अपने चारों तरफ एक जाल बुनता है और यह जाल उसे अपने स्थान में बने रहने में सहायता करता है।
तो एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाता है तो उस समय यह पतले तार के रूप में प्रोटीन का एक पदार्थ उसको स्रावित करता है और जो धीरे धीरे सूख कर कठोर रेशम का रेशा बन जाता है। जल्दी ही कैटरपिलर समय को पूरी तरह से रेशम के रेशों से ढक लेता है और यह प्यूपा बन जाता है। फिर वो क्या कर लेता है, रेशम के रेशों से ढक लेता है तो यह क्या बन जाता है, प्यूपा बन जाता है। यह आवरण कोकून कहलाता है। कीट का इसके आगे का विकास कोकून के भीतर होता है। यह आवरण कोकून कहलाता है और कीट का जो आगे का विकास है वह कोकून के भीतर ही होता है। रेशम के रेशों का उपयोग रेशम के वस्त्र बुनने के लिए किया जाता है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि रेशम का मृदु रेशा स्टील के तार जितना मजबूत होता है? ये देखो, ये वयस्क रेशम कीट है। शहतूत की पत्ती पर इनके अंडे, रेशम कीट ऐसा होता है। ये वयस्क हो चुके हैं, अंडे हैं, ये कोकून है और उसके विकासशील कोकून में विकासशील कीट, उसके अंदर जो कीट विकसित होता है वो इस अवस्था में होता है। ये पूरा इनका जीवन चक्र है। रेशम का जो धागा है वो रेशम कीट के कोकून से प्राप्त रेशों से तैयार किया जाता है। रेशम कीट अनेक किस्म के होते हैं जो एक दूसरे से काफ़ी अलग अलग दिखाई देते हैं। अपनी मानव जाति में भी तो सभी के अलग अलग दिखाई देते हैं, सभी अलग अलग होते हैं, सभी का बिहेव अलग अलग होता है। उसी तरह रेशम जो है उनके अनेक किस्म के होते हैं और ये एक दूसरे से अलग अलग दिखाई देते हैं। उनसे प्राप्त होने वाला जो रेशम का धागा है उनमें रुक्षता, चिकनाहट, चमक सभी में भिन्न भिन्न होती है। टसर रेशम, मूंगा रेशम, कोसा रेशम, अन्य प्रकार के रेशम विभिन्न किस्म के रेशम कीटों द्वारा काते गए कोकून से प्राप्त किए जाते हैं। जो कोकून होता है उसको काट कर फिर उनको प्राप्त किया जाता है। सबसे जो सामान्य है रेशम कीट वह कौन सा है? शहतूत रेशम कीट। सबसे सामान्य है शहतूत रेशम कीट। इस कीट के कोकून से प्राप्त जो होने वाला रेशम है वो फाइबर, मृदु, चमकदार व लचीला होता है। इसे सुंदर रंगों में रंगा जा सकता है। फिर इन्हें अलग अलग रंगों में रंगा जाता है। रेशम कीट पालन या रेशम कीटों का संवर्धन भारत का बहुत ही प्राचीन व्यवसाय है, बहुत ही पुराना व्यवसाय है और भारत व्यावसायिक स्तर पर बहुत अधिक रेशम का उत्पादन करता है। यह इसका एक अच्छा व्यवसाय है और उसी स्तर पर यह एक बहुत अच्छा उत्पादन करता है। ये था रेशम के बारे में। इसके बाद दे रखा है क्रियाकलाप तीन पॉइंट पाँच। इसमें क्या कह रहे हैं कि जो विभिन्न प्रकार के जो रेशमी वस्त्र हैं उनके आप टुकड़ों को इकट्ठा करके किसी भी टेलर से घर पर यदि है तो उन सभी को अलग अलग रूप में आप एक कॉपी पर, एक स्क्रैप पुस्तिका पर लगाकर उनके नाम लिख सकते हो।
कि कौन सा शहतूत रेशम है, कौन सा टसर रेशम है, कौन सा एरी रेशम है और कौन सा मूँगा रेशम है और उनकी बाद में फिर आपको पहचान भी हो जाएगी सभी के बारे में अलग अलग इसके बाद है क्रियाकलाप तीन पॉइंट छः भी किसी भी संश्लेषित रेशम और शुद्ध रेशम का आप एक एक धागा ले लो और इन धागों को सावधानी से जलाओ। तो आप क्या करते हो, उनके जलते समय जो उनकी गंध है उनमें क्या है, अंतर है, उसको आप महसूस कर सकते हो, लेकिन सावधानी से आप इसे करोगे। कि इसके जलने की जो गंध है कि दोनों को इकट्ठा जलाया है तो इसके जो जलने की गंध है जहाँ तो संश्लेषित जैसी आ रही है या फिर शुद्ध रेशम जैसी आएगी। कैसी आएगी? तो शुद्ध रेशम जैसी आएगी। इसके बाद देखो क्रियाकलाप तीन पॉइंट सात है कि आप चित्र जो तीन पॉइंट नौ है उसकी आप फोटो प्रतिलिपि लीजिए और रेशम कीट के जीवन चक्र की विभिन्न अवस्थाओं के चित्र चित्र काट कर चार्ट पेपर पर आप अलग अलग चिपका कर एक चार्ट पेपर तैयार कर सकते हो। सही अवस्था में लगाकर इसके रेशम कीट का पूरा जो जीवन चक्र है उसको एक सही क्रम में व्यवस्थित करके आप एक चार्ट तैयार कर सकते हो। कोकून से रेशम तक। रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों को पाला जाता है और कोकूनों को एकत्रित करके फिर रेशम के फाइबर प्राप्त किए जाते हैं। तो रेशम कीट पालन में कोई भी जो मादा रेशम कीट है वो एक बार में सैकड़ों अंडे देती है और अंडों को फिर सावधानी से कपड़े की पट्टियों या कागज़ पर इकट्ठा करके रेशम कीट पालकों को बेचा जाता है। और ये पालक किसान अंडों को स्वस्थाकर स्थितियाँ, उचित ताप, आर्द्रता की अनुकूल स्थितियों में रखते हैं। जो भी इनको पालते हैं वो इनको उनकी अनुकूल स्थितियों में रखते हैं। अंडों को उपयुक्त ताप तक गर्म रखा जाता है जिससे अंडों में से लार्वा निकल आए। यह तब किया जाता है जब शहतूत के वृक्षों पर नई पत्तियाँ आती हैं। कब? जब शहतूत के वृक्ष है उन पर जब नई पत्तियाँ आती है तो उनको तब किया जाता है। लार्वा जो कैटरपिलर है रेशम कीट कहलाते हैं। ये दिन रात खाते रहते हैं और ये माप में काफ़ी बड़े होते हैं। इनका जो साइज है वो काफ़ी बड़ा होता है। लार्वा को शहतूत की ताज़ी कटी पत्तियों के साथ बाँस की स्वच्छ ट्रे में रखा जाता है। बाँस की जो स्वच्छ ट्रे है शहतूत की जो ताज़ी कटी पत्तियों के साथ बाँस की ट्रे में रखा जाता है और 25 से 30 दिनों के बाद कैटरपिलर खाना बंद कर देते हैं और कोकून बनाने के लिए वे बाँस के बने छोटे छोटे कक्षों में चले जाते हैं। इसके लिए ट्रे में छोटी रेक या टहनियाँ भी रख दी जाती है जिससे कोकून जुड़ जाते हैं। कैटरपिलर या रेशम कीट कोकून बनाते हैं और जिसके भीतर प्यूपा विकसित होता है। ये देखो कि रेशम जो मादा कीट है वो एक समय में सैकड़ों अंडे देती है और शहतूत की पत्तियों को खाते रहते हैं ये लगातार। और ये शहतूत का वृक्ष है, इनकी पत्तियाँ हैं, इनको ये खाते रहते हैं और ये कोकून है इस प्रकार।
जो कैटरपिलर रेशम कीट है वो कोकून बनाते हैं और उनके भीतर प्यूपा होता है। रेशम का संसाधन कैसे होता है कि जो रेशम है वो फाइबर प्राप्त करने के लिए कोकून की बड़ी डेयरी का उपयोग किया जाता है। वयस्क कीट में विकसित होने से पहले ही कोकून को धूप में रखा जाता है और पानी में उबाला जाता है या भाप में रखा जाता है। किसी भी प्रकार मान लो कि धूप में भी रखा जा सकता है और या फिर पानी में भी उबाला जा सकता है या फिर भाप में। तो इस प्रक्रम से रेशम के फाइबर पृथक हो जाते हैं अलग अलग हो जाते हैं और रेशम के रूप में उपयोग के लिए कोकून में से रेशे फिर निकालने के पश्चात उनसे धागे बनाने की प्रक्रिया रेशम की रीलिंग कहलाती है। रीलिंग है वो अलग अलग विशेष प्रकार की मशीनों के द्वारा की जाती है और कोकून में से जो फाइबर है वो रेशों को निकालती है और फिर रेशम के फाइबर की कताई की जाती है, जिससे रेशम के धागे प्राप्त हो जाते हैं। बुनकरों द्वारा रेशम के इन्हीं धागों से वस्त्र बुने जाते हैं। इन्हीं के धागे के से फिर आगे वस्त्र बुने जाते हैं। रेशम की खोज कैसे हुई थी इसके बारे में, रेशम की खोज का यथार्थ समय संभवतः अज्ञात है, पूरा पता नहीं है। एक प्राचीन चीनी किंवदंती ने बताया है, उसके अनुसार क्या है, जो सम्राट था हुआंग टी ने सम्राज्ञी सी लुंग ची से अपने बगीचे में उगने वाले शहतूत के वृक्ष की पत्तियों के क्षतिग्रस्त होने का कारण पता लगाने के लिए कहा कि जो पत्तियाँ हैं वो जगह जगह से कटी है, क्यों कटी है, इसके बारे में पता लगाओ। तो उसने पाया कि जो सफ़ेद कृमि है वो शहतूत की पत्तियों को खा रहे थे। तो उन्होंने यह भी देखा कि कृमि अपने इर्द गिर्द चमकदार कोकून बुन लेते थे। संयोग से एक कोकून उनके चाय के प्याले में गिर गया और कोकून में से नाजुक धागों का गुच्छा अलग हो गया। तो रेशम उद्योग चीन में आरंभ हो गया। इस प्रकार सैकड़ों वृक्षों तक इस कड़ी पहरेदारी में गुप्त रखा गया। बाद में यात्रियों व्यापारियों ने रेशम को अन्य देशों में प्रचलित किया। जिस मार्ग से उन्होंने यात्रा की उसे आज भी सिल्क रूट कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? सिल्क रूट कहते हैं। तो आप कई चैप्टर में अपने ऊन और रेशम दोनों के बारे में पढ़ा, दोनों के क्या क्या चरण हैं। ऊन का क्या चरण था कि ऊन को भेड़ों की ऊपरी परत सहित त्वचा की जो मृत कोशिकाओं द्वारा बनी होती थी उसके सहित उतारा जाता है, फिर उसे बड़ी बड़ी टंकियों में उबाला जाता है, फिर उसमें से गट्ठल को अलग किया जाता है और सुखाया जाता है। सुखाने के बाद उसकी कताई करके ऊन बनाई जाती है। और रेशम के लिए कि यह शहतूत की पत्तियों को खाते रहते हैं और उनको जो किसी बांस की ट्रे में और टहनियों के सहित शहतूत के ताजे पत्तियों के ऊपर इनको रखा जाता है, उसको खाते रहते हैं। खाने का जब बंद कर देते हैं तो अपने चारों ओर एक जाल बुनना प्रारंभ कर देते हैं और फिर इस जाल को इनके कोकून को क्या किया जाता है, या तो धूप में या गर्म पानी में या फिर भाप में रखा जाता है, जिससे यह पृथक हो जाते हैं और फिर इनकी रीलिंग की जाती है।
तो ये आपका चैप्टर था, रेशों से वस्त्र तक पूरा हुआ। धन्यवाद।